हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग KC Sinha class 12 exercise 11.4 का जो है 11 नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो ये देखिए गिवन दिया हुआ है x के power ten y equal to y के पावर टेन वाई, कहता है इनका जो है वह डिफ्रेंशिएट करने के लिए, ठीक है। तो चलिए देखिए ये जो है वह वेरिएबल के पावर वेरिएबल है, तो आप लोग को अच्छे से जानते हैं जब वेरिएबल के पावर वेरिएबल वाला टाइप दिखता है तो हम क्या लगाते हैं, पहले लॉग लगाते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे taking taking log on both side side we get. तो लॉग लगाएंगे तो ये लॉग x के power ten y equal to ये हमारा होगा लॉग y के पावर टेन एक्स। आप लोग अच्छे से जानते हैं लॉग m के पावर n equal to होता है n log m, n log m। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा होगा टेन वाई इंटू यानी कि ये लॉग x के पावर n, तो ये tan y into log x equal to ये हमारा हो जाएगा tan x into log y। अब देखिए इनको जो है वह डिफ्रेंशिएट कर देते हैं। यहाँ पे लिखिएगा differentiation with respect to x on both side we get, ठीक है। तो ये देखिए ये हमारा क्या हो जाएगा, d बटे डी एक्स, ये हमारा होगा tan y into log x equal to d बटे डी एक्स, ये हमारा होगा tan x into log y। दोनों साइड जो है वह you into we लगा दीजिए। आपको हम बताए हैं you into we का क्या फॉर्मूला होता है, यू को बाहर रखेंगे तो v का डिफरेंशिएशन प्लस v को बाहर रखेंगे तो यू का डिफरेंशिएशन, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे देखिए हम टेन वाई को बाहर रखते हैं, तो टेन वाई को जो है वो बाहर रखते हैं तो लॉग का डिफरेंशिएशन डी बटे d x log x plus ये लॉग एक्स को जो है वह बाहर रखते हैं तो डी बटे डी एक्स ये जो है वह टेन वाई का डिफरेंशिएशन। यहाँ पे टेन एक्स को जो है वह बाहर रखते हैं तो डी बटे डी एक्स लॉग वाई का जो है वह डिफरेंशिएशन, ठीक है, लॉग वाई का डिफरेंशिएशन प्लस लॉग वाई को जो है वो बाहर करते हैं तो डी बटे डी एक्स टेन एक्स का जो है वह डिफरेंशिएशन हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इनको जो है वो हम सॉल्व करते हैं। लॉग एक्स का differentiation one one by x होता है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये tan y into one upon x plus ये लॉग एक्स टेन का डिफरेंशिएशन होता है sec square y d y upon d x, यानी ये जो है वह टेन का डिफरेंशिएशन सेक स्क्वायर और ये वाई का पुनः d y by d x हो गया। अब देखिए ये tan x into log y का differentiation one upon y into d y by d x, ठीक है, प्लस लॉग वाई टेन का डिफ्रेंशिएशन सेक स्क्वायर एक्स, तो ये सेक स्क्वायर एक्स हो गया। अब देखिए जिसमें d y by d x लगा है उनको हम एक साइड कर लेते हैं, जिसमें d y by d x नहीं लगा हुआ है उनको हम एक साइड कर लेते हैं। तो ये देखिए ये लॉग एक्स इंटू ये हमारा होगा sec square y d y upon d x minus, यहाँ से करेंगे तो ये one upon y tan x into d y by d x equal to ये हमारा कितना होगा, ये हमारा होगा log y into sec square x minus ये हमारा कितना होगा, तो ये हमारा होगा tan y into one upon x, ये हो गया। अब देखिए यहाँ से जो है वह d y by d x जो है वह कॉमन मिल रहा है, तो d y by d x जो है वह कॉमन ले लेंगे, तो कॉमन लेंगे तो ये हमारा होगा log x into sec square y minus one by y tan x, ये हो जाएगा इक्वल टू यहाँ पे जो है वह क्या क्या बचा हुआ है, ये बचा हुआ है log y sec square x minus one upon x tan y, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एलसीएम लेते हैं, तो ये d y by d x, यहाँ पर एलसीएम लेंगे तो ये y लॉग एक्स इंटू ये सेक स्क्वायर वाई माइनस ये टेन एक्स अपॉन जो है वह वाई हो जाएगा इक्वल टू यहाँ पर एलसीएम लेंगे तो x log y sec square x minus tan y upon x हो जाएगा। अब देखिए हमें d y by d x नहीं चाहिए, तो therefore d y upon d x, ये देखिए ये वाई इस साइड चल जाएगा तो ये वाई, ये नीचे में एक्स है तो ये नीचे में एक्स। अब देखिए ये जो है वह क्या है, ये हमारा इनके ये जो है वह इनके नीचे में आएगा, तो ये x log y sec square x minus tan y upon ये हो जाएगा क्या, ये होगा वाई लॉग एक्स इंटू ये हमारा होगा सेक स्क्वायर वाई माइनस ये टेन एक्स, यही जो है वह फाइनली आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये 11 का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए। अब देखिए ये जो है वो हम बहुत ही स्टेप बाय स्टेप बहुत ही स्लोली आपको बताए हैं ताकि आप अच्छे तरीका से समझ जाए, ठीक है। तो चलिए अब इनका सेकेंड नंबर क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए इनका सेकेंड नंबर क्वेश्चन जो है वह साइन वाई के power x equal to cos x के पावर वाई है। ये देखिए ये आपको हम बहुत ही आसानी से समझाएंगे, ठीक है, बहुत ही धीरे धीरे समझाएंगे, ठीक है। तो देखिए ये जो है वह वेरिएबल की पावर पहले वेरिएबल है, तो हम क्या लगाते हैं, तो दोनों साइड लॉग लगाते हैं। यहाँ पे लिख देंगे टेकिंग Taking log on both side we get, यानी taking log on both side comma we get. ये लॉग लगाएंगे तो ये लॉग ये क्या होगा, साइन वाई का पावर x इक्वल टू ये हमारा होगा लॉग, ये होगा कॉस एक्स के पावर वाई, यानी कि लॉग कॉस एक्स के पावर वाई। ये इतना तक समझ गए। तो अब देखिए लॉग एम इंटू एन का फॉर्मूला क्या होता है, तो एन लॉग एम होता है, तो ये x into log sine y हो जाएगा, साइन वाई। यहाँ पर भी होगा y into log cos x, ये हो गया। तो अब देखिए दोनों साइड जो है वह डिफ्रेंशिएट करते हैं, तो यहाँ पे लिख देंगे differentiation with respect to x on both side, both side we get, we get, ठीक है। तो देखिए ये जो है वो हम डिफ्रेंशिएट करते हैं, तो डी बटे डी एक्स ये x into log sine y, log sine y equal to d बटे डी एक्स, ये हमारा होगा y into log cos x, ठीक है, कोस एक्स हो गया, ठीक है। अब देखिए इनको u into भी, इनको भी u into भी पर हम सॉल्व करते हैं। पहले हम x को बाहर कर देते हैं, तो d बटे डी एक्स लॉग का डिफ्रेंशिएट करते हैं लॉग साइन वाई, ठीक है, प्लस लॉग साइन वाई को जो है वह बाहर कर देते हैं, तो d बटे डी एक्स एक्स का डिफ्रेंशिएशन इक्वल टू वाई को बाहर कर देते हैं, d बटे d x log cos x का differentiation plus log cos x को जो है वो बाहर कर देते हैं, y का differentiation d y by d x. अब देखिए सभी का डिफ्रेंशिएशन करके यहाँ पे हम लिखते हैं x इंटू लॉग का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है वन अपॉन एक्स, तो ये क्या हो जाएगा हमारा, ये one upon sine y, sine y का होता है कॉस वाई, तो ये cos y into d y upon d x, यानी पहले लॉग का किए तो ये वन अपॉन साइन वाई हुआ, तो ये वन अपॉन साइन वाई, फिर ये जो साइन का किए तो कॉस और ये वाई का किए तो d y by d x plus ये जो लॉग साइन वाई है तो ये ऐसे ही उतर जाएगा लॉग साइन वाई, एक्स का डिफ्रेंशिएशन वन होता है। और ये देखिए वाई इंटू लॉग का डिफ्रेंशिएशन वन अपॉन एक्स, तो ये कॉस एक्स, कॉस एक्स का होता है माइनस साइन एक्स, तो ये माइनस साइन एक्स प्लस ये हमारा होगा log cos x into d y by d x, ठीक है। तो अब देखिए इनको जिसमें d y by d x लगा है उसको एक साइड कर देते हैं, जिसमें d y by d x नहीं लगा है उसको एक साइड कर देते हैं। तो ये हमारा एक्स कोस बाय साइन क्या होता है, तो ये कोट वाई होता है, cot y d y by d x minus ये इसको इस साइड भेज देंगे तो ये log cos x d y by d x, ठीक है, minus y sine by cos क्या होता है तो टेन एक्स होता है, तो ये टेन एक्स और ये जो है वह भाई साहब ये इस साइड चल जाएगा तो माइनस लॉग साइन वाई होगा, साइन वाई साइन वाई ये इस साइड चल जाएगा तो ये ये जो है वह इतना हो गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो है, हाँ चलिए ठीक है, ये इतना हो गया। अब देखिए इनको जो है और हम सिंप्लीफाई करते हैं, तो यहाँ से d y by d x जो है वह कॉमन मिल रहा है, तो d y by d x common लेंगे तो ये हमारा होगा x cot y minus log cos x equal to, यहाँ जो है यहाँ से जो है वह क्या, यहाँ से माइनस कॉमन ले सकते हैं हम। यहाँ पे देखिए एक सेकेंड जो है इनका जो ये जो है वह सेकेंड नंबर जो है वह देखते हैं, यानी कि ये जो है वह टेन का सेकेंड नंबर, इलेवन का सेकेंड नंबर, ये जो है वह यहाँ देखिए यहाँ से माइनस हम कॉमन ले लेंगे तो ये क्या हो जाएगा y tan x plus log sine y, ये हो गया। अब देखिए यहाँ से जो है माइनस कॉमन लेंगे तो therefore d y by d x, d y by d x हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ से देखिए ये माइनस है ना, ये y tan x plus log sine y, log sine y upon, यहाँ से माइनस कॉमन लेंगे तो माइनस कॉमन लेंगे तो लॉग वाला पहले लिखाएगा तो ये हमारा होगा लॉग ये कॉस एक्स माइनस ये माइनस एक्स कोट वाई, ये और ये कैंसिल, यही जो है वह फाइनली हमारा आंसर दिया हुआ है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये जो है वह सेकेंड नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। अब देखिए इनका जो थर्ड नंबर क्वेश्चन जो है वह सेकेंड नंबर के जैसा सेम टू सेम है, तो इनको आप खुद से भी प्रैक्टिस करके बना सकते हैं। इनका देखिए फोर नंबर जो क्वेश्चन है वह बहुत ही अच्छा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप लोग अच्छे से देखिएगा, उनको हम सॉल्व करते हैं। अब देखिए इनका फोर नंबर क्वेश्चन जो है वह ये गिवन दिया हुआ है x के पावर y into y के पावर x इक्वल टू वन दिया हुआ है। कहता है इनका d y by d x ज्ञात करने के लिए। देखिए ये वेरिएबल पावर वेरिएबल दिखा ना, तो यहाँ पर क्या लगाएंगे, taking taking log on both side we get. तो ये हम लॉग लगाएंगे तो ये क्या होगा, लॉग x के पावर y इंटू वाई के power x equal to log one. देखिए लॉग m इंटू एन, तो ये फॉर्मूला होता है ना लॉग, यानी कि ये देखिए आपको हम बताए हैं log m into n formula होता है ना, ये log m plus log n ये फॉर्मूला होता है। तो ये हमारा हो जाएगा x के power y plus log y के power x equal to log one का वैल्यू क्या होता है, तो ये जो है वह जीरो होता है। लॉग वन का वैल्यू क्या होता है तो जीरो होता है, ठीक है। अब देखिए ये जो है वह एक्स पावर एन, यानी कि ये फॉर्मूला भी बताए हैं, लॉग एम के पावर एन रहता है तो एन लॉग एम होता है, तो ये फॉर्मूला यहाँ पर होगा, तो ये y log x plus x log y equal to zero. अब देखिए ये इनको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो यहाँ पे लिखेंगे differentiation with respect to x on both side we get we get. तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा होगा d बटे डी एक्स, ये हमारा होगा y log x plus d बटे डी एक्स, ये हमारा होगा x log y equal to zero, ये हो गया। तो अब देखिए इनको u into we पर तोड़ते हैं, तो y को बाहर कर देते हैं तो d बटे डी एक्स लॉग एक्स का जो है वह डिफ्रेंशिएट करते हैं, प्लस लॉग एक्स को जो है वह बाहर कर देते हैं तो ये d बटे डी एक्स ये y का डिफ्रेंशिएट हो गया, ठीक है, प्लस ये हो गया। अब यहाँ पे देखिए x को बाहर कर दीजिए तो ये d बटे डी एक्स लॉग y का डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, प्लस लॉग y को बाहर कर दिए तो x का डिफ्रेंशिएशन यहाँ कर दिए। देखिए यहाँ पे y को बाहर किए तो लॉग x का डिफरेंशिएशन, फिर लॉग x को बाहर किए तो y का डिफरेंशिएशन, यहाँ पर u into we यहाँ पर भी लगाए तो x को बाहर किए तो लॉग y का डिफरेंशिएशन प्लस लॉग y को बाहर किए तो x का डिफरेंशिएशन हो गया, ठीक है। अब देखिए इनको सॉल्व करते हैं, y into log x का होता है वन अपॉन एक्स, तो वन अपॉन एक्स प्लस ये लॉग x इंटू ये हमारा d y by d x plus x into log y का डिफरेंशिएशन वन अपॉन वाई, पुनः y का differentiation d y by d x, यानी कि लॉग का differentiation one upon y, y का differentiation d y by d x plus x का डिफरेंशिएशन वन अर्थात ये log y equal to zero. अब देखिए इसमें d y by d x लगा है, इनको एक साइड रखिए और जिसमें नहीं लगा है उनको इस साइड भेज दीजिए। यहाँ से देखिए d y by d x जो है वह कॉमन ले लेंगे तो ये हमारा होगा लॉग एक्स प्लस एक्स बटे वाई, एक्स बटे वाई इक्वल टू एक्स बटे वाई इक्वल टू जो है वह ये क्या हो जाएगा माइनस इधर से हम यानी कि ये माइनस इधर से कॉमन लेंगे तो दोनों माइनस में ही नहीं आएगा, ये होगा y by x plus log y, log y हो गया। तो अब देखिए यहाँ पे जो है वह एलसीएम लेते हैं तो ये d y upon d x, यहाँ पर एलसीएम लेंगे तो y log x plus x upon y equal to ये हमारा क्या हो जाएगा y plus x log y upon x, ये हो गया। तो अब देखिए इनको जो है वह हम therefore d y upon d x equal to इनको इस साइड भेजेंगे तो माइनस वाई अपॉन एक्स, ये हमारा होगा y plus x लॉग वाई अपॉन ये y log x plus x, यही जो है वह फाइनली आंसर हो जाएगा। आप लोग आंसर जो है वह मैच करके देख सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये जो है वह सिर्फ फोर नंबर क्वेश्चन जो है वह बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। देखिए इनका जो फाइव नंबर भी क्वेश्चन जो है वह सेम टू सेम जो बनेगा, यानी कि ये जो है वह यानी कि ये जो है वह सेम टू सेम बनेगा, तो आप इनको खुद से ट्राई करिएगा, ये बन जाएगा। देखिए इनका फाइव नंबर है y power x equal to x power y, taking log on both side लगा देंगे तो log y power x equal to log x power y, यहाँ पे log m m to the power n का ये फॉर्मूला होता है, तो यहाँ पे ये हो गया, दोनों साइड ये हो गया। तो अब डिफ्रेंशिएट करेंगे you into we पर दोनों को तोड़ देंगे, तो ये you into we पर तोड़ दिए तो डिफ्रेंशिएट किए, एक्स को बाहर किए तो लॉग का डिफ्रेंशिएशन, ठीक है, फिर वाई का डिफ्रेंशिएशन प्लस लॉग वाई को बाहर किए एक्स का डिफ्रेंशिएशन, ठीक है, प्लस इक्वल टू वाई को बाहर किए तो लॉग का डिफ्रेंशिएशन प्लस लॉग को बाहर किए तो ये वाई का डेरिवेटिव हो गया। अब देखिए लॉग वाई का डिफ्रेंशिएशन वन अपॉन वाई होता है, तो ये वन अपॉन वाई हो गया, वन अपॉन वाई हो गया, ठीक है, into d y by d x plus log y x का डिफ्रेंशिएशन वन, तो ये ऐसे ही हो जाएगा। लॉग एक्स का डिफ्रेंशिएशन वन अपॉन एक्स, तो ये one upon x plus log x into d y by d x, ये इतना आप समझ गए। अब देखिए ये d y by d x को एक साइड कर देते हैं और जिसमें d y by d x नहीं लगा है उसको हम एक साइड कर देते हैं, फिर हम सॉल्व। तो देखिए ये हमारा एक्स बटे y d y by d x plus log y y बटे x log y equal to y by x plus log x d y by d x, ये सभी इतना आएगा। तब देखिए ये ये भाई साहब इस साइड भेज देते हैं, तो x by y d y by d x minus log x d y by d x equal to y by x minus log y. यहाँ से देखिए d y by d x common मिल रहा है तो एक्स बटे y minus log x equal to y बटे एक्स माइनस लॉग वाई। यहाँ से देखिए d y by d x common यानी कि d y by d x यहाँ से कॉमन ले लेंगे, यहाँ से वाई यानी कि यहाँ से एलसीएम लेंगे तो y x minus y log x equal to, ये देखिए यहाँ से x को आनी यहाँ से एलसीएम x लेंगे तो x और ये देखिए y माइनस यहाँ पर x log y हो जाएगा, तो d y by d x ज्ञात करना है तो ये y by x y by x equal to यहाँ देखिए माइनस हम कॉमन ले लिए आंसर मिलाने के लिए, तो यही जो है हुआ आपका आंसर दिया हुआ है। तो देखिए इनका सिक्स नंबर जो हुआ खुद से आप प्रैक्टिस करके सॉल्व करिएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि आप लोग जितना भी अभी हम बताए यानी फाइव नंबर क्वेश्चन तक बहुत ही अच्छा तरीका से समझ गए होंगे। तो चलिए अब हम अगले वीडियो में मिलते हैं इनके ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन के साथ। अगर यह वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा तो लाइक कमेंट एंड अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिएगा। जय हिंद।